ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, ये वीडियो Makar Rashi के लोगों के लिए बहुत खास होने वाला है। क्यों खास होगा इस बारे में चर्चा करते हैं, क्योंकि मित्रों आज से ठीक 29 या 30 दिनों के बाद शनिदेव आपकी राशि से यानी कि Makar Rashi से निकलकर कुंभ राशि में गोचर करने वाले हैं, यानी अपने मूल त्रिकोण राशि में गोचर करेंगे। तो आपका sade sati का प्रथम चरण समाप्त हुआ, दूसरा चरण भी अब समाप्त होने वाला है और sade sati में आपने बहुत ज़्यादा विशेष अनुभव आपने किया होगा हर चीज़ के मामले में, चाहे आय हो, कैरियर हो, आपके सगे संबंधियों से रिश्ते हो, पारिवारिक जीवन हो या फिर वैवाहिक जीवन हो या फिर सुख साधन के रिलेटेड सभी चीज़ों में आपने विशेष अनुभव आपको इस sade sati के दौरान प्राप्त अवश्य हुआ होगा कि sade sati ने आपको कैसा रिजल्ट दिया। लेकिन आपने ये तो समझ लिया होगा कि पहला चरण हमारा कैसा गया, दूसरा चरण हमारा कैसा गया, लेकिन आप ये भी तो जानना चाहेंगे ना कि आपका जो तीसरा चरण है शनि sade sati का, वो आपके लिए कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में ओम नमः शिवाय लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको और एक जानकारी दे दूं कि ये जो वीडियो होगा यहाँ पर जो भी प्रेडिक्शन की जाएगी वो Makar Rashi के चंद्र राशि पर आधारित होगा। चलिए जानते हैं। आज से ठीक 29 या 30 दिन के बाद शनि आपकी राशि से निकलकर यानी कि Makar Rashi से निकलकर कुंभ राशि में यानी कि अपने मूल त्रिकोण राशि में 17 जनवरी 2023 को चले जाएंगे। कुंभ राशि में 17 जनवरी 2023 के बाद शनि का गोचर होने वाला है, तो आपका दूसरा फेज समाप्त हो जाएगा, यानी कि आपका जो sade sati का दूसरा चरण चल रहा है वो समाप्त हो जाएगा पूरी तरीके से, और आपका तीसरा चरण यानी कि शनि sade sati का तीसरा चरण शुरू हो जाएगा। दोस्तों हमने बहुत ज़्यादा इस पर मंथन किया, क्या स्थिति चल रही है Makar Rashi के जातकों का, Makar Rashi के लोग इस समय sade sati में कैसा पेश कर रहे हैं, क्या स्थिति चल रही है उनकी। प्रैक्टिकली हमने Makar राशियों का, कुंडलियों का मंथन किया और देखा कि sade sati जो चल रही है उन पर आखिर उन पर कैसा असर कर रहा है और कैसा रिजल्ट दे रहा है उन्हें। तो प्रैक्टिकली हम आपको बताते हैं। देखिए, Makar Rashi वालों को, खासकर उनको जिनका शनि की स्थिति बहुत खराब है, यानी कि शनि अगर आपके अच्छे नहीं हैं, अगर आप Makar Rashi के हैं तो आपके रिश्ते भी प्रभावित हो गए, बहुत बने बनाए रिश्ते आपके बिगड़ गए, जिनका समय पड़ने पर आपने साथ दिया था उन्होंने आपका साथ, जब आपकी स्थिति नेगेटिव हुआ तो उन्होंने उस समय आपका साथ छोड़ दिया, काम धंधे आपके बंद हो गए, कर्ज लेने की भी स्थिति आ गई, पारिवारिक रिश्ता बिगड़ गया, घर में कलह, व्यवसाय जीवन में परेशानियां शुरू हो गई, वहीं बहुत लोगों के जॉब भी छूट गए, वहीं कुछ लोगों के चल रहे व्यापार अचानक से बंद हो गए। अच्छे कर्मों का फल आपको प्राप्त नहीं हुआ। आपने मेहनत तो बहुत किया लेकिन उस मेहनत का कोई रिजल्ट आपको नहीं मिला। वहीं बहुत सारे हमने ऐसे Makar Rashi के जातकों को भी हमने देखा कि वो बोलते हैं कि भाई मेरे पास तो कुछ है ही नहीं करने को, तो मैं आखिर करूं तो करूं क्या, कुछ हो तब तो मैं कुछ करूं ना, कुछ है ही नहीं तो मैं क्या करूं भाई। ऐसी भी कुछ लोगों की स्थिति बन गई। तो जिनके लिए आपने अच्छा किया उन्होंने आपका साथ आपकी मुश्किल वक्त में नहीं दिया। आपके रखे हुए पैसे भी खर्च हो गए, बैंक बैलेंस भी जो था वो भी खत्म हो गया और कुछ लोग इस SADESATI में शिखर यानी टॉप से शून्य यानी जीरो तक भी आ गए। और जिनकी कुंडली में शनि की स्थिति खराब थी उनकी स्थिति तो और ज़्यादा बुरी हो गई। शेयर मार्केट में भी बहुत ज़्यादा लोगों ने लॉस को फेस किया इस SADESATI के दौरान। आपके हर काम बिगड़ चुके थे। बहुत सारे लोगों को देखा हमने कि वो SADESATI से पहले टॉप पे थे, उनकी बहुत अच्छी स्थिति, एक अच्छी खासी लेवल पे थे वो अपने, पर जब SADESATI ने कुछ ऐसा किया कि वो टॉप से जीरो पर आ गए। जो लोग पहले समाज में एक अच्छा खासा सम्मान रखते थे वो लोग आज इतने निचले स्तर पर आ गए कि अब उन्हें हीनता का अनुभव भी होने लगा। हेल्थ इश्यूज आपके दिखने लगे, हीन भावना के शिकार आप होने लगे, नेगेटिव चीज़ों को आपको फेस करना पड़ा इस फेज के, इस SADESATI के फेज के दौरान। वहीं कुछ लोगों को डिप्रेशन वगैरह का भी दिक्कतों से जूझना पड़ा। लेकिन दोस्तों ध्यान दीजिए, शनि की स्थिति अपनी कुंडली में देख लीजिएगा। अगर आपके शनि अच्छे हैं तो अब आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, 2023 से आपका कायापलट होना शुरू होने वाला है। हर चीज़ अब आपके फेवर में जाना शुरू हो जाएगा। क्या होगा चलिए जानते हैं और 2023 आपका कैसा जाएगा। पहले बात करते हैं कि SADESATI का तीसरा चरण आपको क्या और कैसा प्रभाव देगा। दोस्तों 17 जनवरी को जैसे ही शनि आपके कुंभ राशि यानी आपके राशि से द्वितीय भाव में आएंगे, सबसे पहले तो आपके रिश्ते ठीक होना प्रारंभ हो जाएंगे। बिगड़े हुए जो भी आपके रिश्ते हैं वो अच्छे हो जाएंगे। जो लोग आपको पूछते नहीं थे वो अब आपके करीब आएंगे, यानी कि आपके रिश्तों में बहुत बड़ा सुधार देखा जाएगा 17 जनवरी के बाद से। आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। वैवाहिक रिश्ते में जो खटास है, जो अनबन है, जो भी परेशानियां चल रही थी वो समाप्त हो जाएंगी। वैवाहिक जीवन अब ठीक हो जाएगा। डेली इनकम यानी आपकी रोज की कमाई भी बढ़ जाएगी। जो पहले सोच रहे थे कि भाई कोई आय की साधन नहीं है, क्या करें, जो है वो भी खत्म हो गया है, अब मैं कैसे अपना गुजारा करूं, आगे का समय मेरा कैसे गुजरेगा, वो समस्या अब आपकी खत्म हो जाएगी दोस्तों।
क्योंकि अब उतरती हुई sade sati आपको धन के लिए नहीं तरसाएगी, धन देगी, बैंक बैलेंस देगी। आपकी मानसिक समस्याएं जो डिप्रेशन, एंग्जाइटी वगैरह थी, अब सब धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। आपकी हेल्थ इश्यूज जो भी प्रॉब्लम थी वो सब भी धीरे धीरे अब ठीक होना प्रारंभ हो जाएगा। तीसरा चरण आपको स्वास्थ्य में बहुत हद तक राहत देगा, कर्ज की समस्या अब समाप्त हो जाएगी। परंतु ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दूसरे भाव पर शनि होंगे तो आपके वाणी को
थोड़ा बिगाड़ सकते हैं।
जिससे आपके काम धाम या रिश्तों पर प्रभाव पड़ सकता है। तो अपनी वाणी पर पूरा नियंत्रण आपको बनाकर रखना होगा कि वाणी खराब ना हो, जिसके कारण आप अपने कार्य क्षेत्र को प्रभावित ना कर लें। इस पर विशेष ध्यान दीजिएगा दोस्तों। तो वाणी पर पूरा नियंत्रण रखिएगा, मेहनत कीजिएगा पहले भाव के लिए और सेकंड भाव यानी राशि के भी और सेकंड के भी स्वामी शनि बनते हैं, तो आलस बिल्कुल भी मत कीजिएगा, मेहनत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आलस आपके लिए सबसे बड़ा दुश्मन होगा इस sade sati के तीसरे चरण में। अब शनि आपके दूसरे भाव में जाएंगे तो चौथे भाव पर देखेंगे, तीसरी दृष्टि चौथे भाव पर होगी, यानी कि आपके वर्क प्लेस चेंज हो सकता है। सो आपको इसके लिए भी तैयार रहना होगा। वर्क प्लेस आपका चेंज होगा, स्थान परिवर्तन का प्रबल योग बनेगा, उसके लिए हमेशा तैयार रहिए। अभी से ही यह स्थिति आने वाला है और 100% आएगा। कई बार स्थान परिवर्तन करना होगा, लेकिन स्थान परिवर्तन का यह मतलब नहीं है कि आप बार-बार अपना घर वगैरह बदलते रहेंगे, ये नहीं होगा। जॉब करते हैं तो आपको उस जगह से स्थानांतरण होने का योग बनेगा, या फिर ये भी संभव है कि अगर आप कोई बिजनेस वगैरह, व्यापार वगैरह करते हैं तो वो एक जगह से कहीं दूसरे जगह पर आप शिफ्ट करेंगे। आप अपने प्लेस से दूसरे प्लेस में जाकर नई मकान वगैरह में शिफ्ट होंगे, यह स्थिति होगी और बार-बार उनके लिए होगा। ध्यान दीजिएगा, ये तो होगा। शनि जब तक द्वितीय भाव में होंगे, जॉब वगैरह में ट्रांसपेरेंसी का योग लोगों के लिए बना रहेगा, यह स्थिति होगी। और ट्रैवलिंग खास करके आपकी होगी, तो इसके लिए तैयार रहें। हालांकि माता का जो स्वास्थ्य है आपका वो थोड़ा सा प्रभावित जरूर होगा, उसका थोड़ा ध्यान रखना है आपको। हालांकि सुख साधनों में पूरी वृद्धि होगी आपकी। साथ ही इस वर्ष आपके मकान लेने का जो सपना है वो आपका पूरा हो सकता है, वाहन लेने का जो सपना है वो पूरा होगा। हालांकि अपने मूल त्रिकोण के तरफ शनि अग्रसर हैं, यानी शनि 26 डिग्री के करीब अभी गोचर में हैं, तो ये अपने मूल त्रिकोण यानी अपनी राशि कुंभ के तरफ जा रहे हैं। तो आने वाले समय में जो भी समय बचा है उसमें भी लाभ होगा। और जब कुंभ राशि में शनि महाराज चले जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा फल प्राप्त कराएंगे। धन के लिए आपको तरसना नहीं पड़ेगा। sade sati के तीसरे चरण में पैतृक संपत्ति का लाभ आपको मिलेगा। इसके अलावा कोर्ट कचहरी का अगर कोई चक्कर था तो वो भी सुलझ जाएगा और उसमें आपको विजय हासिल होगी। जब एकादश भाव पर शनि की दृष्टि जाएगी फिर पैसों की समस्या नहीं रहेगी। और दूसरी चीज ये कि अब आप खाली बिल्कुल भी नहीं बैठेंगे, कोई ना कोई वर्क आपके सामने जरूर आएगा। वहीं पिछले समय से चली आ रही आपकी आर्थिक या धन संबंधी समस्या पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। तो आर्थिक कष्ट जितने भुगतने थे आपने भुगत ली, अब वो समय नहीं आएगा। निश्चित रहिए, परेशान मत रहिए, क्योंकि अब उस लेवल की प्रॉब्लम से आपको जूझना नहीं पड़ेगा। वैसे भी sade sati का तीसरा चरण व्यक्ति को बहुत कुछ देकर जाता है। अब कार्य क्षेत्र में आपकी तरक्की होगी, नया जॉब पाने का भी योग बनेगा। जॉब बदलना चाहते थे तो बदल सकते हैं, प्रमोशन का योग बनेगा। वहीं अगर बहुत दिनों से जॉब की तलाश कर रहे थे तो जॉब नहीं मिल रही थी तो अब जॉब मिल जाएगी। इसके अलावा कुछ Makar Rashi के जातक किसी व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। जो व्यापार बंद पड़ा था अब वो चालू होगा फिर से और नए व्यापार की शुरुआत होगी, लेकिन आलस वगैरह अब नहीं करना है। पूरे शिद्दत से हर एक काम करना है और कोशिश कीजिएगा कि आने वाला समय 2023 से लेकर 2025 तक आपके लिए बहुत निर्णायक रहेगा। जो भी आपको करना है इस समय कर लेना है। जो भी आपने गवाया है इस sade sati के दौरान, जो कुछ भी अपने खोया है, जो भी अपने लॉस वगैरह सहे हैं, वो सब अब प्राप्त करने का समय आ गया है दोस्तों। इस समय का लाभ लीजिए, मेहनत कीजिए, शिद्दत से करिए, अच्छे कर्म कीजिए, मांस मदिरा आदि से दूर रहिए, लोगों की मदद करना शुरू कीजिए, गौ माता की सेवा कीजिए, भगवान की पूजा कीजिए। आपको आगे बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता। कैसी लगी दोस्तों आपको वीडियो? लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दीजिएगा। धन्यवाद।